आज मद्यरात्री यानी आठ नवंबर 2016 की रात्री को 12 बजे से वर्तमान में जारी 500 रुपए और 1000 रुपए के करंसी नौट लीगल टेंडर नहीं रहेंगे यानी ये मुद्राएं कानूनन अमान्य होगी 500 और 1000 रुपए के पुरानी नौटों के जरिये लेन देन की व्यवस्ता आज मुद्यरात्री से उपलब्द नहीं होगी ब्रश्टाचा काले धन और जाली नौट के कारोबार में लिप्त देश विरोधी और समाज विरोधी तत्वों के पास मुझूद 500 रुपए 1000 रुपए के पुराने नौट अब केवल कागज के एक टुकडे के समान रह जाएंगे ऐसे नागरीक जो संपत्ती महनत और इमानदरी से कमा रहे हैं उनके हितों की और उनके हक की पूरी रक्षा की जाएगी ध्यान रहे कि एक सो रुपए पचास रुपए बीस रुपए दस रुपए पांच रुपए दो रुपए और एक रुपिया का नोट और सभी सिक्के नियमित है और लेन देन के लिए उपयोग हो सकते हैं उस पर कोई रोक नहीं है हमारे या कदम देश में ब्रस्टाचार काला धानिवं जाली नोट के खिलाब हम जो लड़ाई लड़ रहे हैं सामाने नागरी जो लड़ाई लड़ रहा है उसको इससे ताकत मिलने वाली है देश वास्यों को कम से कम तकलिप का सामना करना पड़े इसके लिए हमने कुछ व्यवस्था की है पांसो और एक हजार रुपय के पुराने नोट 10 नवंबर से लेकर 30 दिसंबर 2016 तक आप अपने बैंक या डागगर पोस्ट आफिस के खाते में बीना किसी दिसंबर के जमा करवा सकते हैं आपके पांस लगबग 50 दिनों का समय है अता नोट जमा करने के लिए आपको अफरा तफरी करने की कोई आवशक्तान नहीं है आपकी धनरासी आपी की रहेगी आपको कोई चिंता करने की जरुरत नहीं है